अस्सालाम वालेकुम और रहमतुलाहिव वबरकातुम। मैं तेके सुपहिरे से होंगे, अल्ला करे सुपकु सायतन से नवासे, आज हम डाइवेंट्स कोपिंग में जबर्दस रेसिपी ले किया है। मैं अपने से लेके आरहे हूं। यह रमजान के यह रमजान की इफ्तार में जरूर्ट ट्राय करिए, बहुत अच्छी बनके रेडी होती है, यह रमजान के बनाएंगे आज खरवुजे का सीजन चर रहा है, जबर्दस खरवुजे अच्छे बड़े खुले वे, मघसदार खरवुजा में रहा है। यह सीजन में बनाएं तो बहुत टेस्टी बनके रेडी होता है, बहुत अच्छा बनता है। चलिए इसारे इंक्रीडेंस हैं, मिक्सर ट्राइफूर्स ले दी, ले लिए बादम, फिष्टा, अंजी रख, किश्मी शेप, सबी चीजा है, इसमें अंजे को भी बारिक कट करके रख ली मैं, एक कठोरी मलई है, एक कठोरी मिल्कमेड है, एक कठोरी क्रीम है, खरवुज बींजा निकाल लेंगे, एक प्लेट में अपन, एक चम्चे की मदश से अलग से निकाल लेरी, मैं पूरे बींजा लेखें, खरवुजे के उसके अच्छी लिए निकाल लेंगे अपन इसके, आप बींजों को भी आप धो के जो खायश मंद है, ये बींजा खाने वाले उन भी आप दिरुए जरक्षी एक करいたक्रिंगे, चलिए अच्छी तरहश काल देजिए इसको अच्छा नरम हारम खरवहु जाप class भाक हो जाता है ये पर आपने के जुर्ण चोरद्रियम के जोड़ाइब ले जोगी है लिए гр kilos आपन क्रीम जिलां हो धाए ममेट क्रीम करें लाए प्रीज कमेंट करके बोलिए मैं नेक्स्ट रसीपी फिर होमेट क्रीम की बताऊंगी इन्शाल्ला अच्छे तरह से मिल्क मेट और क्रीम को मिक्स कर लिए पां मैं यह अमूल का लिए क्रीम करीम मख्स कर दाल देनके आधा कप दाल अधा कभ उपर से अधा कर दाला कि अगर आपको शकर कम दो कुछ दाल सकते शकर क्यों मिल्क मेट दा रहे हूं सक्का माफि हुआ है और क conserve एक लजीज बनके रेड़ी होता है चलिए इसमें half dry fruits इसमें दालेंगे half उपर से दालेंगे कितना easy बनके रेड़ी हो देखिए मिठा अपना जबरदस चलिए इसको सर्फ करूंगी मैं सर्फ करके बताऊंगी चलिए एक serving dish ले लिए इसमें मिठायट कर देंगे इसमें देख सकते हैं माशाला माशाला क्या कलर भी है देखिए जबर्दस कलर आया क्रीम देखिए मलाई आइट करूंगी में इसके अपर कर देखिए रमजान में भी जरूर ट्राय करिए रेसिपी को इफतार में बहुत बच्चों को बहुत पसन आएंगी इंशाला इसको अच्छा थंडा फ्रीज में रखके थंडा करके खाना और टेस्टी दिखता है यह मिठा अपने को चलिए अपना मिठा बनके रेडी हो गया टेस्ट करके बताऊंगे और क्या दिख रहा है अभी से अब सब बर्दा से मिठा जरूर ट्रैकरी आप यह रेस्पी को एकदम सिंपूल आइंड टेस्टी रेसिपी है जरूर ट्रैकरी चलिए लाफिस नेक्स्टे डेनेक्स्टे रेसिपी ले क्योंगी मैं दूआ में याद रखिए शबागा क्या दिए ।